सभी को नमस्कार। आज के इस लेक्चर में संविधान की प्रस्तावना BPSC Mains exam के पॉइंट ऑफ व्यू से बताने जा रहा हूँ। इस टॉपिक से बीपीएससी पिछले कुछ वर्षों में क्वेश्चन पूछा है। लास्ट जो क्वेश्चन इस टॉपिक से पूछा है 64 बीपीएससी में पूछा है। इसके पहले 45 बीपीएससी में और एक 42 बीपीएससी जब एग्जाम हुआ था उस एग्ज़ाम में इस टॉपिक से क्वेश्चन पूछ चुका। और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, अगर आप संविधान या इंडियन polity पढ़ना चाहते हैं तो इस टॉपिक को आपको करके जाना ही पड़ेगा, क्योंकि बिना इस टॉपिक को किए आप बाकी के जो अंदर का जो सिलेबस है उसको कवर करने में थोड़ा सा दिक्कत होगा। क्योंकि प्रस्तावना एक तरह से हमारे संविधान का परिचय है, एक समरी है। तो आप इसके सारे अगर की टर्म को जान लेंगे, प्रस्तावना में किन किन बातों का जिक्र है, उसका क्या मीनिंग है, उससे संबंधित कौन-कौन से आर्टिकल या अनुच्छेद हमारे देश के संविधान में है, इसका क्या इम्पोर्टेंस है, क्या प्रस्तावना में किसी तरह का परिवर्तन हो सकता है, या अभी वर्तमान स्टेटस हमारे संविधान के प्रस्तावना का क्या है, तो इन सब बातों को अगर आप अच्छे से पढ़ लेंगे तो इस टॉपिक से आपका क्वेश्चन नहीं छूटेगा। तो इस लेक्चर में मेरा यही प्रयास रहेगा कि प्रस्तावना के टॉपिक को मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से इसका किस तरह से भूमिका लिखा जाए, इसके क्या-क्या की एलिमेंट हैं, या प्रस्तावना हमारे देश के संविधान, हमारे देश का नेचर बताता है, कौन-कौन सा नेचर या प्रकृति को डिफाइन करता है, फिर हमारे देश का क्या उद्देश्य है या संविधान का क्या उद्देश्य है, हमारे देश की सरकार का क्या उद्देश्य होना चाहिए, इन सब का जिक्र जो हमारे प्रस्तावना में है, तो मैं इसको भी बारी-बारी से बताऊंगा क्या इसका स्टेटस है, संवैधानिक स्थिति प्रस्तावना का वो भी, और इसका क्या इम्पोर्टेंस, उपयोगिता या भूमिका है, इन सब चीज़ों का भी मैं बारी-बारी से जिक्र करता हूँ। वीडियो को ध्यान से देख लीजिए। तो सबसे पहले भी मैं बताया हूँ कि किसी भी BPSC Mains पढ़िए या पीटी की तैयारी कीजिए, जब तक आप एक बार प्रीवियस ईयर क्वेश्चन नहीं देखते हैं तो आपकी तैयारी अधूरी है। तो तैयारी पूरा करने के लिए तो आप इस टॉपिक का अगर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखिएगा तो एक क्वेश्चन पूछा था कि हमारे संविधान में जो प्रस्तावना है उसका क्या है नेचर, क्या है प्रकृति, उसका क्या है इम्पोर्टेंस, क्या है सिग्निफिकेंस। ये लॉन्ग क्वेश्चन था, ओके। फिर एक और क्वेश्चन पूछा फिफ्टी बयालीसवीं बीपीएससी में, relevance and significance of the philosophy of the preamble, मतलब कि हमारे संविधान के प्रस्तावना में जो दर्शन का क्या औचित्य है, क्या उसका महत्व है। और 64 बीपीएससी में पूछा है सोशलिस्ट सेकुलर डेमोक्रेटिक रिपब्लिक या समाजवादी पंथ निरपेक्ष लोकतांत्रिक गणराज्य का क्या मतलब है, इसको डिफाइन करके बताइए, और इससे संबंधित कहाँ कहाँ आर्टिकल है या कहाँ कहाँ संवैधानिक प्रावधान का जिक्र है, उस चीज़ को भी डिफाइन कीजिए। तो इस तरह से क्वेश्चन बीपीएससी पूछ चुका है।
आगे भी जो क्वेश्चन अगर इन फ्यूचर पूछेगा तो उस चीज़ का भी मैं यहाँ पे वीडियो में जिक्र करूँगा। तो सबसे पहली बात आता है कि इस टॉपिक को पढ़ने में आप किस तरीके से एक भूमिका तैयार करें, इंट्रोडक्शन तैयार करें। देखिए, क्वेश्चन के अकॉर्डिंग हालांकि भूमिका होता है, लेकिन फिर भी मैं अपने हर एक लेक्चर में आप लोग को इस बात पे ध्यान दिलाता हूँ कि कोई भी टॉपिक का आप एक मोटा मोटी जो है ना पाँच छः लाइन का भूमिका अभी से तैयार कर लें, एक नहीं दो नहीं तीन कर लें। अगर आप मेरा यूट्यूब पर सिक्सटी सेवन्थ, सिक्सटी एट या सिक्सटी नाइन्थ BPSC Mains के लिए जितना भी मैं टॉपिक पढ़ाया हूँ या जितना भी मैं Model Answer बताया हूँ किसी भी सब्जेक्ट का, लगभग सौ सौ प्लस मैं Model Answer डिस्कस ऑलरेडी कर चुका हूँ, यूट्यूब पे जाके देख सकते हैं। उस सब लेक्चर में मैं इस बात को बताने का कोशिश किया था कैसे भूमिका लिखा जाए, कैसे बॉडी पार्ट लिखा जाए, कैसे निष्कर्ष लिखा जाए। क्योंकि उस समय जब ये सिक्सटी सेवन का मैं यूट्यूब पर शुरू किया था, मैक्सिमम लोगों का यही प्रॉब्लम था कि भूमिका कैसे लिखा जाए, और जिस तरह से मैंने वीडियो बनाया था उसमें काफ़ी लोगों को फ़ायदा हुआ था। और ये एग्जाम में फ़ायदा आपको देगा, ऐसा नहीं कि एग्जाम में नहीं देगा। आप देखिए, जब भी कोई प्लेयर क्रिकेट खेलता है तो क्या करता है, सबसे पहले वो प्रैक्टिस करता है, प्रैक्टिस करके जाता है, हर एक बॉल को खेलता है, या कोई बॉलर भी डिफरेंट डिफरेंट टाइप के बॉल करके तभी वो मैच में उतरता है। जस्ट लाइक आपका समझिए क्रिकेट मैच है, आपको सारे चीज़ का प्रैक्टिस अभी से ही करके जाना पड़ेगा, ताकि एग्ज़ाम हॉल में बहुत ज़्यादा आपको दिमाग लगाने की आवश्यकता ना पड़े। क्वेश्चन देखिए, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन एक माइंड में बनाइए और वही उसी अकॉर्डिंग आप भूमिका तैयार कीजिए और आंसर लिखना क्या कर दिए, शुरू कर दिए। लेकिन हाँ, ये आपको पहले से ही करके जाना पड़ेगा। तो अगर प्रस्तावना के टॉपिक में अगर आपको कोई भूमिका या इंट्रोडक्शन लिखना पड़े, हालांकि मैं फिर बोल रहा हूँ भूमिका या इंट्रोडक्शन क्या होता है, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन होता है, लेकिन हाँ फिर भी एग्जाम से पहले हम क्या करें, क्या तैयार करके जाए। मोटा मोटी आप क्या लिखेंगे कि जो हमारे संविधान या किसी संविधान का जो Preamble या जो प्रस्तावना होता है वो एसेंस ऑफ the constitution, मतलब कि संविधान का सार रूप होती है। यह की है, कुंजी है। जैसे कोई ताला होता है, ताला को खोलने के लिए चाबी होती है, उसी तरह हमारे संविधान के अंदर की चीज़ों को पढ़ने के लिए ये कुंजी है। अगर आप प्रस्तावना के मेन टर्म को पढ़ लेंगे तो मोटा मोटी हमारे देश के अंदर के संविधान में क्या लिखा हुआ है वो आपको समझ में आ जाएगा। और किसी भी देश के संविधान का जो Preamble होता है, उस संविधान या उस देश का क्या उद्देश्य है, उस संविधान निर्माताओं का क्या ऑब्जेक्टिव रहा था, इसका भी वर्णन होता है, ठीक ना। मतलब कि Preamble उन ऑब्जेक्टिव, उन आदर्शों, उन एम को प्रतिबिंबित करता है जिसके लिए उस देश की संविधान की स्थापना होती है या संविधान का निर्माण होता है, ठीक ना। तो ऐसे करके आप मोटा मोटी जो है ना ये चीज़ें यहाँ पे दिखा सकते हैं या लिख सकते हैं। तो अब अगर अब अगर एक वर्ड में अगर प्रस्तावना को डिफाइन करेंगे तो क्या लिखेंगे कि identity card of the constitution, संविधान का परिचय पत्र है। जैसे कि अगर कोई आदमी जॉब किसी कंपनी में करता है, उसके गले में देखिएगा उसका परिचय पत्र रहता है, उसमें उस परिचय पत्र को ही सिंपल देख के सम उस व्यक्ति के बारे में समझ जाएंगे कि उसका क्या रोल है इस कंपनी में। जस्ट लाइक वही यहाँ पे है कि संविधान की प्रस्तावना को पढ़ने के बाद क्या रोल है, क्या इम्पोर्टेंस है, आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा। तो अगर आप प्रस्तावना के पढ़ेंगे, प्रस्तावना को पढ़ेंगे, उसमें आपको कुछ इंग्रेडिएंट्स या कुछ तत्व मिलेंगे। वो चार चीज़ है, समझिए। पहला, प्रस्तावना ये बताता है कि सोर्स, आखिर इस संविधान का सोर्स क्या है, इसका शक्ति कहाँ से आ रहा है। शक्ति या source with the people of India, हम भारत के लोगों से आ रहा है। पहला बात ये ध्यान रखिएगा। दूसरा, प्रस्तावना ये भी डिफाइन करता है कि क्या नेचर है, क्या प्रकृति है हमारे राज्य की, हमारे सरकार की, हमारे देश की। ये प्रकृति को डिफाइन करता है। जैसे हम एक संप्रभु देश हैं, ठीक ना, हम एक पंथ निरपेक्ष या सेकुलर कंट्री हैं, हम एक डेमोक्रेटिक रिपब्लिक हैं। ये सब क्या है? ये हमारे देश का नेचर है, प्रकृति है। भाई आपका विचार कैसा है, आप किस नेचर के व्यक्ति हैं, वही संविधान ये बताता है कि आखिर हमारा देश किस नेचर का है। हम एक सेकुलर कंट्री हैं, हम एक सोशलिस्ट कंट्री हैं, हम एक रिपब्लिक कंट्री है, एक डेमोक्रेटिक कंट्री है। ये कौन बताता है? इसका जिक्र आपको हमारे देश के प्रस्तावना में देखने को मिलता है। ओके, और प्रस्तावना ये भी बताता है हमारे संविधान का क्या ऑब्जेक्टिव्स है, क्या उद्देश्य है, या हमारे देश की जो सरकार बनने बनेगी उसका क्या उद्देश्य होना चाहिए, उसका क्या पर्पस क्या होना चाहिए। उसका पर्पस होना चाहिए, या यूँ कहें कि हमारे संविधान का उद्देश्य क्या है, न्याय, सभी तक न्याय पहुँचे, ये उद्देश्य है। न्याय किसी एक व्यक्ति तक नहीं, बल्कि वो भी तीन तरह का, राजनीतिक, आर्थिक और सामाजिक न्याय पहुंचना चाहिए। और आप देखेंगे अभी जो हमारी सरकार है, चाहे सेंट्रल गवर्नमेंट हो या स्टेट, क्या कर रही है, ये न्याय पहुंचाने का ही तो काम कर रही है, न्याय ही पहुंचा रही है। जो भी स्कीम है इसी को लेके है और कुछ नहीं है, ठीक ना। या डीपीएसपी में जो मेन चीज़ें हैं उसी को लेके हमारे देश की सरकार काम करती है। न्याय, चलिए तीन तरह के न्याय की, न्याय का ऑब्जेक्टिव रखा गया है हमारे संविधान में। दूसरा लिबर्टी, स्वतंत्रता, मतलब किसी तरह का कोई रोक टोक नहीं। हाँ, ये अलग बात है कि कुछ रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन है हमारे संविधान में स्वतंत्रता पर हम लोगों में, लेकिन सभी को स्वतंत्रता, लिबर्टी, इसका ये भी उद्देश्य है। दूसरा, सभी में इक्वलिटी, सभी बराबर हैं। इस देश का हर एक नागरिक जो है ना, कानून के सामने क्या है, इक्वल है, कोई भेदभाव नहीं, कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं। ऐसा ऑब्जेक्टिव हमारे संविधान के प्रस्तावना में है। और भाईचारा, हम लोग आपस में मिलजुल के रहें, क्या हिंदू, क्या मुस्लिम, क्या कास्ट, ऐसा कोई भी नहीं हो, भाईचारा मिलजुल के रहे, एकता की भावना से रहे। ये और सरकार भी कुछ ऐसा काम करे जिससे लोगों में एकता की भावना पनपे।
ये जो हमारा देश जो विशाल विविधता वाला देश है वो एकता में बनी रहे, ये कहीं ना कहीं हमारा संविधान का प्रस्तावना हमको एक उद्देश्य के रूप में बता रहा है, दिखा रहा है कि नहीं आप इस उद्देश्य को लेकर देश का आगे बढ़ाइए, तभी ये देश पूरे दुनिया में एक पावरफुल या शक्तिशाली देश भारत बन पाएगा। और एक चौथा भी ये बताता है कि हमारे संविधान को कब एडॉप्ट किया गया था, उस डेट को भी ये प्रस्तावना में जिक्र है, आपका 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास का जिक्र इसमें है। तो ये मेनली चार आप टर्म याद रखिएगा जो हमारे देश के संविधान के प्रस्ताव आपको दिखाई पड़ेगा। अब आते हैं कि अगर क्वेश्चन ये पूछेगा कि प्रस्तावना में हमारे संविधान का क्या नेचर है या हमारे देश की क्या प्रकृति को क्या उसमें वर्णन करता है प्रस्तावना, अगर वो क्वेश्चन पूछेगा तो वही टॉपिक बताने की मैं कोशिश कर रहा हूँ। नेचर ऑफ the state, राज्य की प्रकृति को डिफाइन करता है। जैसे पहला क्या है कि संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न सॉवरेन, that means कि भारत अपने इंटरनल मामले पर, अपने बाह्य मामले पर किसी भी तरह का डिसीजन या निर्णय लेने के लिए पूरी तरह स्वतंत्र है। किसी विदेशी ताकत के आगे या किसी और दबाव में आकर हम अपना निर्णय नहीं लेते हैं, बल्कि हम अपनी ज़रूरत के अकॉर्डिंग अपने देश के लोगों के हितों को देखते हुए निर्णय लेते हैं। चाहे हमारा कोई भी विदेश नीति हो, फॉरेन पॉलिसी हो, या नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट की बात हो, या अभी जी ट्वेंटी की बात हो, जी सेवन की बात हो, ब्रिक्स की बात हो, कोई भी निर्णय हम अपने इंटरेस्ट, अपने देश के हितों के अकॉर्डिंग करते हैं। रूस के साथ संबंध रखना है, अमेरिका के साथ के साथ संबंध रखना है, इसराइल के साथ के साथ संबंध रखना है, बाकी अदर मामले में क्या हमारा आ, मतलब कि निर्णय होना चाहिए या यूएनओ को लेकर मेरा क्या है, वो सब मेरा खुद का, हम लोगों का खुद का निर्णय होता है। किसी बाहरी ताकत के दबाव में आकर हमेशा कोई निर्णय नहीं लेते हैं। इंटरनल मामले, चाहे वो हमारे देश की राजनीतिक समस्या हो या आर्थिक समस्या हो और कोई समस्या हो, यहाँ भी अपना खुद का निर्णय होता है, हमारी सरकार का निर्णय होता है। हम जिसको रिप्रेजेंटेटिव करके वहाँ भेजे हैं, जिसको चुन के भेजे हुए हैं, वो निर्णय लेते हैं। किसी और बाह्य सत्ता के या बाह्य दबाव में आकर ऐसा कोई निर्णय नहीं होता है, ठीक ना। तो ये तो हो गया इसका क्या मतलब होता है। अगर क्वेश्चन ये पूछेगा इस टर्म से संबंधित कौन सा आर्टिकल या अनुच्छेद हमारे संविधान में है, देखिए अगर आप इंटरनल देखिएगा निर्णय जो हमारे देश की संसद करती है, तो आर्टिकल जहां संसद का जहां जहां जिक्र है आप कर सकते हैं आराम से। हालांकि हमारे संविधान में हमारे जो हमारी जो संसद है उस पर कई तरह के रिस्ट्रिक्शन भी हैं, लेकिन आप अगर कोई निर्णय अगर हमारी सरकार करती है, हमारे देश के लिए कोई नीति निर्माण करती है, वो विधायिका करती है तो संसद करती है और राज्य भी अपना करता है। और हमारे देश के संविधान में संशोधन का भी प्रावधान है। 368 अनुच्छेद के जरिए संसद जो है ना अपने अकॉर्डिंग उसमें कुछ परिवर्तन भी कर सकते। जैसे हमको जीएसटी लाना था, जीएसटी लागू करना था, तो इसमें इंटरनल मामला था, इस अनुच्छेद के जरिए ये काम हो गया। हाँ, इस संविधान संशोधन पे कुछ प्रतिबंध है, अलग बात है, बेसिक स्ट्रक्चर का कुछ कॉन्सेप्ट लागू होता है, लेकिन अगर आपको इस टॉप इससे संबंधित अगर कोई अनुच्छेद पूछेगा, आप इन दोनों का जिक्र कर, या आपको और अगर कहीं इससे संबंधित कोई अगर आर्टिकल लगता है तो आप वो यहाँ पे जिक्र कर सकते हैं। अब एक चीज़ यहाँ पे ध्यान रखिएगा, इंडिया जो है ना राष्ट्रमंडल देशों का मेंबर है, जो समूह है, ठीक ना, जो ब्रिटिश जितने भी आज़ाद हुए देश थे, उपनिवेश थे, राष्ट्रमंडल जो देशों का इंडिया मेंबर है। तो ये आलोचना उस समय की गई थी, नहीं भारत ने ब्रिटिश के दबाव में आके इसकी सदस्यता ग्रहण की, ऐसा बिल्कुल नहीं है। हम राष्ट्रमंडल का मेंबर रहना चाहते हैं या नहीं रहना चाहते हैं, ये मेरे ऊपर डिपेंड है। हम उससे अपनी मेंबरशिप को वापस भी ले सकते हैं, और ये बात ध्यान रखिएगा। और उसमें जो है, अगर इसमें अगर हम मेंबर हम हैं भी तो बस इसलिए कि चूँकि ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म, क्योंकि इसमें कई सारे देश हैं, पचास से अधिक देश हैं, एक ऐसा ये मंच है जहां हम अपनी बातों को रख सकते हैं, पूरे दुनिया की भलाई का बात हम रख सकते हैं, वसुधैव कुटुम्बकम का यहाँ कॉन्सेप्ट हम अपना कर सकते हैं। तो ये आप ध्यान रखिएगा, ठीक। तो ये टॉपिक आपका मोटा मोटी इतना मैं बता दिया कि अगर क्वेश्चन पूछेगा कितना भी घुमा के तो आप उसको आराम से इस मतलब पॉइंट को लिख दीजिएगा। अब दूसरा नेचर क्या बताता है, समाजवादी, सोशलिस्ट, ये संविधान में बयालीसवें संविधान संशोधन के जरिए जो है ना प्रस्तावना में इस बात को, हालांकि पहले भी हम समाजवादी देश थे, मतलब कि कुछ ऐसे संवैधानिक प्रावधान डीपीएसपी में थे जो कि हमारे देश को एक समाजवादी या सोशलिस्ट देश को देश क्या करता था, घोषित करता था। लेकिन हाँ, अलग से बयालीसवें संविधान संशोधन के जरिए जो है ना इसको जोड़ा गया, ठीक ना। तो अब यहाँ पे ये है कि समाजवादी जो टर्म है इसका सिंपल सा मतलब है कि एक इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन, संपत्ति का एक ऐसा समान वितरण हो जिस वजह से देश में कोई गरीबी, पॉवर्टी ना हो, लोग बीमार ना हो और किसी तरह की जो आर्थिक अनइक्वलिटी या विषमता हो वो दूर हो सके। आप अभी कहते हैं रिपोर्ट देखते हैं कि देश में कुछ ही परसेंट लोगों के पास लगभग फोर्टी परसेंट संपत्ति है, तो ये कहीं ना कहीं आर्थिक विषमता का बात है। तो समाजवादी या सोशलिस्ट का मतलब ये है संपत्ति का एक ऐसा वितरण हो जिससे सभी देशों, सभी लोगों को इनकम हो सके, आय हो, गरीबी खत्म हो, किसी तरह कोई बीमारी नहीं हो और आर्थिक विषमता दूर हो सके और प्रत्येक व्यक्ति एक न्यूनतम जो उसकी नीड होती है उस अकॉर्डिंग अपना जीवन यापन कर सके। इसीलिए हमारे देश में इसी कॉन्सेप्ट के आधार पे मिश्रित अर्थव्यवस्था को अपनाया गया। एक मिक्स्ड इकोनॉमी को हमने कॉन्सेप्ट को हमारे देश की आज़ादी के बाद हमने अपनाया था और जिसमें प्राइवेट और निजी कंपनी को भी हमने मतलब कि दिया था। सिर्फ सरकारी कंपनी ही नहीं थी उस समय, कुछ प्राइवेट कंपनी को भी हमने बढ़ाया। और उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद हमने एलपीजी, ठीक ना, उदारीकरण, निजीकरण और वैश्वीकरण को जब अपनाया, वहाँ भी हमारे देश के सरकार का उद्देश्य क्या था? गरीबी ही कम करना, आर्थिक विषमता ही कम करना। आज भी जो हमारी सरकार कर रही है कोई भी कार्य, उसमें मेन उद्देश्य तो यही है। तो हाँ, ये अलग बात है, कुछ उसका कुछ नेचर में बदलाव भले ही आया है, लेकिन अभी भी हमारे देश की सरकार का उद्देश्य लोगों तक समा, लोगों तक जो है ना समान वितरण, संपत्ति का समान वितरण या सभी को आय बढ़ाने का ही प्रयास है। ये बात आप ध्यान रखिएगा। हम भले ही हमने वैश्वीकरण को अपनाया है, निजीकरण को अपनाया है, लेकिन जो लोगों का आर्थिक न्याय का कॉन्सेप्ट हमने नहीं छोड़ा है। हमारे सरकार का स्कीम देखिए, आपको सब कहीं ना कहीं समान वितरण या लोगों के आर्थिक सशक्तिकरण हेतु ही अपनाया जा रहा है, ये ध्यान रखिएगा। अगर इससे संबंधित अगर आप आर्टिकल देखेंगे, आर्टिकल आप सोलह का जिक्र कर दीजिएगा, ठीक ना। फिर आपका आर्टिकल उन्नीस में जो कोई भी आपको काम करने का अधिकार है, उन्नीस सिक्स में वो जिक्र करे, और डीपीएसपी में कई सारे अड़तीस उनचालीस आर्टिकल हैं, वो कहीं ना कहीं आपका इससे संबंधित है। सोलह में आप ये बता सकते हैं जो कि सरकारी नौकरी में जो समान अवसर की बात करता है, ठीक ना, कहीं ना कहीं आय का ही वही स्रोत है। उसके बाद आपका जो आर्टिकल 19 में जो छठा पॉइंट है, आपको कोई भी काम करने का अधिकार, बाकी इसमें अड़तीस उनचालीस और भी जो डीपीएसपी में जो कुछ आर्टिकल है उसका अगर जिक्र कर देंगे तो आपका ये चीज़ें हो जाएगा। तीसरा जो नेचर बताता है वो है सेकुलर या पंथ निरपेक्ष का। ये भी संविधान के बयालीसवें संशोधन के जरिए संविधान के प्रस्ताव में इसको जोड़ा गया था, ठीक ना। देखिए, सेकुलर या पंथ निरपेक्ष का सिंपल सा मतलब है कि हमारे स्टेट या देश का कोई धर्म नहीं, बल्कि यहाँ सभी धर्मों को बराबर मान्यता दी गई है। आप किस, आप किस धर्म से हैं इससे सरकार को कोई मतलब नहीं है, सरकार सबके साथ बराबरी का भाव रखता है। आपको अपना धर्म भी मानने का अधिकार है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। मतलब राज्य का कोई अपना धर्म नहीं है, राज्य धर्म के मामले में बिल्कुल तटस्थ रहेगा, ठीक ना, ऐसा आप इसमें बता सकते हैं, ठीक। अब अगर इससे संवैधानिक प्रावधान कहाँ कहाँ है, ये जो है ना आपका आर्टिकल 25 में आपको धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार दिया गया है। 25, 26, 27, 28 का आप जो, जो उसमें संवैधानिक प्रावधान है उसका जिक्र कर देंगे तो आपका इंडिया कहीं ना कहीं एक सेकुलर कंट्री है, इससे आपका पता चल जाएगा। और सरकार अगर कोई भी अगर निर्णय लेती है, अगर कोई भी स्कीम या कार्यक्रम भी अगर लागू करती है, वो धर्म के आधार पर नहीं लेती है, क्योंकि हम एक सेकुलर कंट्री हैं। आप ऐसे भी करके अभी लेटेस्ट में भी इसको जोड़ के क्या कर सकते हैं, दिखा सकते हैं।
प्रस्तावना अगला जो नेचर हमारे देश का घोषित करता है वो है डेमोक्रेटिक, लोकतांत्रिक व्यवस्था वाला देश हम हैं। मतलब कि शासन की जो सारी शक्ति पावर है वो जनता में ही निहित है, ठीक ना। जनता ही क्योंकि सरकार को चुनती है तो सब कुछ यहाँ जनता ही है, ठीक ना। अगर आपको इससे संबंधित अगर कुछ प्रावधान अगर संविधान का लिखना हो तो क्या-क्या लिख सकते हैं आप। देखिए 74 का जिक्र कर दीजिए, 75 का, एक सौ तिरसठ जो अनुच्छेद है, एक सौ चौंसठ जो अनुच्छेद है, मतलब कि यहाँ पे जो भी मंत्री परिषद का गठन होता है, जो सरकार बनती है, उसको चुनती कौन है? उसको तो जनता ही चुनती है, चाहे ये केंद्र स्तर की बात हो जाए और यहाँ ये राज्य का प्रावधान है, तो ये भी आप इसमें अनुच्छेद दिखा सकते हैं। और हमारे देश में एक लोगों को एक ही वोट डालने का अधिकार है, ये भी कहीं ना कहीं डेमोक्रेटिक व्यवस्था का ही एक पार्ट कर सकते हैं। और 18 प्लस उम्र के लोगों को वोटिंग का अधिकार है, ये भी कहीं ना कहीं लोकतांत्रिक व्यवस्था के प्रावधान से संबंधित है। तो आप अगर डेमोक्रेटिक की टर्म के बारे में पूछेगा, इसको डिफाइन कर दीजिएगा। और ये सब अनुच्छेद में देखिए, जितना भी मैं यहाँ आर्टिकल लिख रहा हूँ, तो आपको मैं सिर्फ यहाँ आर्टिकल या अनुच्छेद बता रहा हूँ, आप उसमें जैसे कि 74 आर्टिकल में क्या है कि मंत्री परिषद का गठन के बारे में है, एक लाइन लिख देंगे, या ये राज्य के बारे में है उसके बारे में लिख देंगे, एक एक लाइन लिख देंगे, तभी आपका आंसर। खाली सिर्फ सिर्फ अनुच्छेद लिखने से नहीं होगा। जैसे अगर आप धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार लिखना चाहते हैं, आप आर्टिकल 25 में क्या है उसको बता दीजिएगा, या 26 में क्या है उसको बता दीजिएगा। थोड़ा सा इसको आर्टिकल को देख लीजिए, कुछ कुछ चीज़ें खुद से भी कीजिए, चीज़ें और बेहतर होगा। बाकी तो मैं समझा ही दिया कैसे इसमें क्या जोड़ना है आपको, ठीक ना। चलिए देखिए क्या होता है, एक जो है आपका मेरा क्या रोल है, बस ये कि इसको ऐसे करना है, बाकी तो आप खुद से कर लेंगे, खुद से करना ही पड़ेगा। हाँ, चीज़ें आसान हो जाती है जब इस तरह से एक कोई डिस्कस कर देता है, ठीक है। चलिए ध्यान रखिएगा। अब आगे चलते हैं, गणराज्य, रिपब्लिक। इसका क्या मतलब है? मतलब कि जो भी शासक होंगे, जो भी रूलर्स होंगे, उसका चुनाव कौन करेगा? जनता ही करेगी, ठीक ना। जैसे पहले हमारे देश में जब मौर्य वंश था या गुप्त वंश क्या था, राजा का बेटा ही राजा बन जाता था, मोटा मोटी यही कॉन्सेप्ट था। अब ऐसा नहीं है, प्रधानमंत्री का बेटा या राष्ट्रपति का बेटा भी राष्ट्रपति ही बनेगा, ऐसा बिल्कुल नहीं है। अगर उनमें काबिलियत है, जनता अगर उनको वोट देती है, जनता अगर चुनती है तो बनेंगे। यहाँ पे अब कोई वंशानुगत राजनीतिक या ऐसा कोई कॉन्सेप्ट हमारे देश में बिल्कुल नहीं रहा। अगर इससे संबंधित अगर अनुच्छेद पूछेगा, लोकसभा का चुनाव होता है, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट बदलते हैं, राज्यसभा का भी चुनाव इनडायरेक्टली रूप से होता है, राष्ट्रपति का भी चुनाव हमारे यहाँ होता है। तो ये सब आप इससे संबंधित जो भी प्रावधान है अगर वो लिख देंगे तो आपका रिपब्लिक का हो जाएगा, ठीक है। ये सब चीज़ें आपको डिस्कस करना पड़ेगा, एग्जाम में लिखना पड़ेगा। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। अब तो ये जो है ना, ये जो बताया आपको संप्रभु, पंथ निरपेक्ष, डेमोक्रेटिक, रिपब्लिक, ये सब हमारे देश का नेचर या प्रकृति हुआ, ठीक ना। मेरा देश किस तरह का है। अब हमारे देश की जो प्रस्तावना है वो कुछ ऑब्जेक्टिव बताती है। अब ऑब्जेक्टिव में क्या-क्या है, सबसे पहला उद्देश्य ये बताती है न्याय का। कौन सा, कौन सा उद्देश्य है? जस्टिस। कितने तरह का? तीन तरह का, सोशल, इकोनॉमिक और पॉलिटिकल। सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय की बात करता है हमारा प्रस्तावना। तो यहाँ जो आपका पहला सामाजिक न्याय है, मतलब कि हर व्यक्ति से या किसी व्यक्ति के साथ कास्ट, रंग, उसके धर्म या उसके लिंग के आधार पर किसी तरह का कोई भेदभाव नहीं, बल्कि समान व्यवहार की बात की गई है, ठीक ना। आ, आर्थिक या जो इकोनॉमिक न्याय की बात है, आर्थिक कारणों के आधार पर किसी व्यक्ति से कोई भेदभाव नहीं किया जाएगा, संपत्ति का समान वितरण हो ऐसा प्रयास सरकार करेगी। और राजनीतिक न्याय का मतलब यह है कि हर एक व्यक्ति को वोटिंग का अधिकार, जिसका उम्र हो गया है वो उसको चुनाव लड़ने का अधिकार है, या कोई भी पॉलिटिकल पार्टी में शामिल होने का अधिकार, ये सब राजनीतिक अधिकार या जो है हमारे संविधान में जिक्र है। मतलब ये तीन तरह की न्याय की बात करता है। अगर इससे संबंधित अगर आपको आर्टिकल लिखना पड़ेगा, आर्टिकल देखिए पंद्रह में क्या है, सोलह में क्या है, सत्रह में क्या है, अड़तीस में क्या है, उनचालीस में क्या है, इकतालीस, तैंतालीस, चौवालीस, फोर्टी थ्री और फोर्टी सेवन का आप यहाँ इजली जिक्र कर सकते हैं, तो आपका ये आंसर हो जाएगा, ठीक ना। अब देखिए इसमें जो आरक्षण का जो प्रावधान, चाहे एस सी एस टी को आरक्षण का प्रावधान हो या ई डब्ल्यू एस को आरक्षण का प्रावधान हो, ये सब कहीं ना कहीं इस आर्थिक न्याय और सामाजिक न्याय में भी आता है। तो आप ऐसे करके जो अभी लेटेस्ट जो सरकार के द्वारा स्टेप उठाया गया है उसको भी इसमें आप जोड़ सकते हैं, वो आपके आंसर को और बेहतर करेगा, ठीक। चलिए इस अनुच्छेद के अंदर में क्या-क्या आपको टर्म पता ही है, इसको एक बार मतलब सब आर्टिकल फिफ्टीन है, इसमें लिख दीजिए एक लाइन में, ठीक ना, जाति धर्म लिंग के आधार पर कोई भेदभाव नहीं है। सिक्सटीन में, ठीक ना, जो भी अवसर की समानता है, या मान लीजिए सेवनटीन में क्या है, छुआछूत की खत्म होने की बात की गई, ये एक एक लाइन सब में आप जिक्र कर सकते हैं। अब अगला है जो बताता है क्या, लिबर्टी, स्वतंत्रता की बात करता है। मतलब कि प्रस्तावना ये बात बताता है कि लोगों की गतिविधि या एक्टिविटी पर किसी तरह का रोक टोक या बाउंडेशन नहीं होना, ठीक ना, और ऐसी स्वतंत्रता होना जो कि हर एक व्यक्ति जो है ना अपना विकास कर सके, उसको विकास करने का अवसर प्रदान करना, चाहे वो फंडामेंटल राइट में जितने भी अधिक स्वतंत्रता की बात की गई हो। स्वतंत्रता में क्या है, अपना आपको अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता है, आपको अपना विश्वास, धर्म या उपासना की आपको स्वतंत्रता दिया गया है, ठीक ना। तो ध्यान रखिएगा, तो इस तरह का कोई रोक टोक मतलब अपने निजी जीवन में या विकास व्यक्ति कैसे कर सकता है, इसमें आपको स्वतंत्रता दी गई है। आर्टिकल 19 का जिक्र कीजिए, 19 से लेकर 19, 20, 21 का जिक्र कीजिए, और 25 में जो धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार है वो कहीं ना कहीं इसी से संबंधित है।
तो इसमें जैसे उन्नीस में है, उसमें आपको पता है कि उसमें छः तरह का वर्णन है। आपको अपना वाक अभिव्यक्ति की आज़ादी है, कहीं मीटिंग करने का अधिकार है, संघ बनाने का अधिकार है, कहीं घूमने का अधिकार है, कहीं निवास करने का अधिकार है, और कोई भी आपको आजीविका के लिए काम काम करने का अधिकार स्वतंत्रता दिया गया है, ठीक ना। फिर आप इसमें जो है इक्कीस में आपको राइट टू एजुकेशन भी है, इसी के तहत शामिल किया गया है। ये सब आप, और जो आपको जीवन जीने का अधिकार है, स्वतंत्रता है, ये सब आप सारे आर्टिकल को मोटा मोटी जिक्र कर देंगे। पच्चीस का भी आपको धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार है, तो जिक्र करेंगे तो आपका ये जो टॉपिक या ये जो टर्म है डिफाइन हो जाएगा। अगला जो इसमें ऑब्जेक्टिव है, सभी लोगों को समानता प्रदान करना, इक्वलिटी प्रोवाइड करना, ठीक ना। तो समानता का सिंपल सा मतलब है कि किसी भी आधार पे जाति, धर्म, लिंग कोई भेदभाव नहीं होना, ठीक ना, समानता का बात करता है। अगर इससे संबंधित अगर अनुच्छेद या आर्टिकल का जिक्र करना है तो वही आपको आर्टिकल 14 से लेके 18 तक में जो प्रावधान है, चाहे विधि के समक्ष सब बराबर हैं, किसी भी तरह का कोई भेदभाव जाति लिंग आधार पर नहीं है, छुआछूत का खत, खात्मा है, ये सब आप इसमें 14 से लेके 18 तक का अनुच्छेद एक एक लाइन जिक्र कर देंगे तो आपका ये भी हो जाएगा। अगला जो ऑब्जेक्टिव है बंधुत्व, फ्रेटर्निटी, मतलब कि भाईचारे की भावना हो, पूरे देश के नागरिक के बीच में भाईचारे की भावना हो, किसी तरह का कोई आपसी जो दुश्मनी ना हो, इसके बारे में ये बात करता है। तो अगर इससे संबंधित अगर अनुच्छेद का जिक्र करेंगे, जैसे कि हमारे देश में क्या है, एकल नागरिकता है भाई, ऐसा नहीं कि स्टेट का भी है और सेंट्रल भी का भी नागरिकता है, जैसे अमेरिका में ऐसा यहाँ कोई कॉन्सेप्ट नहीं है, एक ही देश के नागरिक है, ठीक ना। तो कहीं ना कहीं एक व्यक्ति एक वोट का यहाँ कॉन्सेप्ट है, तो ये दिखा दीजिएगा। और अगर आप मौलिक कर्तव्य पढ़िएगा, 51 ए में जितना ग्यारह मौलिक कर्तव्य में कुछ ऐसे मौलिक कर्तव्य हैं जो देश में बंधुता बढ़ाने के को इंगित करता है। जैसे इसमें क्या क्या है, ये इंपॉर्टेंट है, ये आपको किसी बुक में नहीं मिलेगा। अगर बंधुता से संबंधित अगर अनुच्छेद पूछेगा 51 ए में देखिए पहला क्या है, संविधान का पालन करें, तो वो भी कहीं ना कहीं तो हमको एक रहने का करता है। राष्ट्रगान को, राष्ट्रगान के बारे में मौलिक कर्तव्य में वो भी है कहीं ना कहीं। और उसमें जो अगर आप पांचवा लाइन पढ़िएगा उसमें क्या लिखा है, एक ऐसी भावना का जन्म देना जहां किसी भी तरह का कोई भेदभाव नहीं हो, सभी मिलके रहें। तो आप इससे संबंधित जो तीन चार जो मौलिक कर्तव्य है वो भी कहीं ना कहीं बंधु, बंधुता बढ़ाने को प्रेरित हम लोग को करता है। तो ये हो गया आपका हमारे संविधान का नेचर या हमारे देश की क्या प्रकृति है और हमारे संविधान के प्रस्तावना में किस तरह के उद्देश्य की चर्चा की गई। इतना होने के बाद अब इसमें अगला टॉपिक आता है कि हमारा जो प्रस्तावना है उसका स्टेटस क्या है, उसकी संवैधानिक स्थिति क्या है। तो संवैधानिक स्थिति की अगर बात कीजिएगा तो अलग-अलग केस हुआ है सुप्रीम कोर्ट में, अलग-अलग वाद में सुप्रीम कोर्ट ने अपना निर्णय क्या है, बदला है। तो उन चीज़ों को मैं बता रहा हूँ।
देखिए, जब मेरा संविधान बन के तैयार हुआ तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी ये बोले थे मौखिक रूप से कि कहीं ना कहीं प्रस्तावना संविधान का हिस्सा है, लेकिन बाद में चूँकि न्यायपालिका में जब ये मामला गया तो पहली बार ए के गोपालन बाद 1950 में हुआ था। इसमें सुप्रीम कोर्ट ने सिंपल ये कहा था, प्रस्तावना कोई भी शक्ति का स्रोत नहीं है, इसको न्यायालय में किसी तरह से लागू या परिवर्तन नहीं किया जा सकता है, मतलब ये संविधान का जो है ना भाग नहीं है, ऐसा सुप्रीम कोर्ट का मोटा मोटी निर्णय था। फिर एक और केस हुआ बेरुबारी केस 1960 में, इसमें ये सुप्रीम कोर्ट के द्वारा बोला गया कि ठीक है, प्रस्तावना या Preamble एक मार्गदर्शक के रूप में कार्य करता है, संविधान निर्माताओं के विचारों को जानने की कुंजी या चाबी है, ठीक ना, लेकिन ये संविधान का अंग यहाँ भी इसको मानने से क्या कर दिया, इनकार कर दिया। ठीक, आगे सबसे जो मोस्ट इम्पोर्टेंट जो घटनाक्रम हुआ वो केशवानंद भारती मामला हुआ 1973 में, जहाँ पे सुप्रीम कोर्ट के जज ने कहा कि नहीं, प्रस्तावना या जो Preamble है ये भी पार्ट ऑफ the constitution है, ये संविधान का क्या है, अंग है। और यहीं से मूल ढांचे या बेसिक स्ट्रक्चर का भी कॉन्सेप्ट आया था, मतलब कि संविधान के प्रस्तावना या संविधान में कुछ ऐसे की टर्म हैं जिसको संशोधित संसद भी अपने अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ की मदद से नहीं कर सकता, क्योंकि वो हमारे संविधान का बेसिक स्ट्रक्चर जिस पर मेरा संविधान खड़ा है उसको संसद संविधान संशोधन के जरिए से भी नहीं हटा सकते। बाकी इसमें बा-, इसके बाद उन्नीस सौ चौरानवे में एक बम्बई बाद भी मामला हुआ था, जहां सुप्रीम कोर्ट ने इसी बात की ओर इशारा किया कि नहीं, प्रस्तावना जो है संविधान के बेसिक स्ट्रक्चर की ओर इशारा करती है और कोई भी ऐसा संविधान संशोधन जो इसको ध्वस्त करेगा या नष्ट करेगा वो किसी तरह से मतलब कि कानूनी नहीं होगा, ये ध्यान रखिएगा। और एक फोर्थ एलआईसी केस था, इसको भी ध्यान में रखिएगा। एलआईसी विवाद उन्नीस सौ पंचानवे में हुआ था। सुप्रीम कोर्ट ने फिर से एक बार इस बात को दोहराया कि Preamble या प्रस्तावना इंटीग्रल या आंतरिक हिस्सा है हमारे संविधान का। तो ये अभी स्टेटस है संवैधानिक हमारे देश के प्रस्तावना का हिस्सा है। ये ऐसा पहले, जैसा पहला सुप्रीम कोर्ट में दो वाद में कहा था कि नहीं ये हिस्सा नहीं, लेकिन लास्ट दो तीन केस हुआ और कई सारे ऐसे जजमेंट में भी सुप्रीम कोर्ट इस बात का अपना जिक्र करते रहता है। अगर आगे कोई सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट आएगा जहां इस तरह का जिक्र होगा तो आप यहाँ पे जोड़ लीजिएगा। देखिए करंट के टॉपिक में क्या होता है, जैसे मान लीजिए वन नेशन वन इलेक्शन का टॉपिक आप लोग पढ़ते हैं ना, तो ये क्या है और पर डे आधार पे क्या इसमें डेवलपमेंट हो रहा है, जो कमेटी गठित हुआ है रामनाथ कोविंद जी के अध्यक्षता में वो क्या कह रही है, तो उसको आप जोड़ते जाइए। एक पेज में इस टॉपिक को लिखिए और कुछ जगह छोड़ दीजिए, अगर कुछ करंट आए तो उसमें उसको ऐड करते चलिए। यही करंट पढ़ने का तरीका। अगर मान लेते हैं कि इंडिया और फ्रांस आप संबंध पढ़ रहे हैं, सॉरी इंडिया और फ्रांस संबंध पढ़ रहे हैं, तो इसका आप कुछ हिस्टोरिकल पॉइंट ऑफ व्यू देख लीजिए, आर्थिक इसका क्या क्या संबंध है सब अलग अलग डायमेंशन में, और अभी लेटेस्ट में क्या क्या डेवलपमेंट हो रहा है। अभी वहाँ के राष्ट्रपति यहाँ इंडिया आए थे, ठीक है ना, तो उसमें आप जो भी करंट में डेवलपमेंट होगा उसी पेज में लिख लीजिए। हाँ, लेकिन आपको एक दो पेज एक्स्ट्रा छोड़ दीजिए, यही करंट हो गया। अब कई लोग क्या करते हैं, डेली कुछ ना कुछ नया टॉपिक आता है उसको फिर से नोट्स बना, नहीं ऐसा नहीं करना है, क्योंकि आपको पता है कि इंडिया और फ्रांस का जो संबंध है अगले पाँच छः एक साल चर्चे में रहना है। आप जी ट्वेंटी है चर्चा में रहना, आप जी ट्वेंटी का एक टॉपिक है फिर कॉपी नोट बना लीजिए और जो जो कहीं न्यूज पर पढ़िए उसको, आप कहीं भी पढ़े उसको उसमें लिख लीजिए पॉइंट में। ये है आपका नोट्स तैयार करने का तरीका होता है। चलिए ठीक ना, तो अगर फाइनली अगर क्वेश्चन पूछेगा एग्जाम में कि प्रस्तावना का अभी स्टेटस क्या है, क्या इसकी वैधानिक स्थिति है, आप देखिए क्या क्या बात लिखिएगा, ध्यान सुन लीजिए। पहला कि ये संविधान का पार्ट है, संविधान का अंग है, ठीक ना। ये जो है ना केवल हमारे संविधान का मार्गदर्शक है, बल्कि जहाँ कोई चीज़ अगर स्पष्ट व्याख्या नहीं है उसमें भी इसका रोल है, ऐसा करके दिखा सकते हैं। नेक्स्ट चलते हैं। हाँ, एक चीज़ और ध्यान रखिएगा, अगर क्वेश्चन पूछेगा क्या प्रस्तावना में किसी तरह का संशोधन हो सकता है, हो सकता है, लेकिन उसका जो बेसिक स्ट्रक्चर का जो कॉन्सेप्ट है वो ध्वस्त नहीं होना चाहिए। जैसे कि सोशलिस्ट है या सेकुलर है, डेमोक्रेटिक रिपब्लिक है, ये सब बेसिक स्ट्रक्चर में सुप्रीम कोर्ट ने शामिल किया है, इसमें किसी तरह का कोई संशोधन नहीं हो सकता है। चलिए अब अंतिम में इस टॉपिक से अगर क्वेश्चन ये पूछ देता है कि हमारे जो प्रस्तावना हमारे संविधान में है उसका क्या रोल है, क्या भूमिका है, क्या इम्पोर्टेंस है, क्या रिलीवेंस है, महत्व, उपयोगिता या भूमिका क्या है, तो आप क्योंकि देखिए क्वेश्चन पूछता है कि क्या नेचर है और क्या इम्पोर्टेंस है, अगर ऐसा अगर दो टर्म लिखा हुआ है, अगर ये लॉन्ग में पूछ दिया ना लॉन्ग क्वेश्चन में, तो आ-, आपको यहाँ भी 50% वर्ड यूज करना पड़ेगा, यहाँ भी 50 करना पड़ेगा। कई लोग क्या करते हैं, अगर पूछा कि प्रस्तावना की प्रकृति और इसके महत्व की चर्चा करें, प्रकृति में तो लगभग लिख देता है, मतलब कि से-, 70% यही लिख देता है और मात्र 30% महत्व लिख के छोड़ देता है। आपको नंबर पक्का इसमें कम मिलेगा, क्योंकि इस क्वेश्चन को देखने के बाद ही पता चलता है कि दोनों जो टर्म है इसमें आपको 50-50% यूज, अगर आप 400 वर्ड में आंसर लिखना चाहते हैं तो मोटा-मोटी आप 40-50 शब्द भूमिका निष्कर्ष के लिए 80 शब्द यूज करेंगे, बाकी जो शब्द आपका बचा 50-50 वर्ड लिखेंगे, तभी आपको अच्छे नंबर मिलेगा, नहीं तो पक्का नंबर कटेगा, देख लीजिएगा, ठीक ना। चलिए, तो अब अगर इसका महत्व, उपयोगिता या भूमिका पूछेगा, इसमें आप 8-10 जो है ना अलग-अलग पॉइंट लिख सकते हैं। पहला देखिए क्या है, जैसे कि हम लोग नहीं होता है कि भाई अगर संविधान को पढ़ना हो तो पूरा आर्टिकल सारा एक से लेकर 395 आर्टिकल पढ़ने से अच्छा है कि मोटा मोटी अगर संविधान की प्रस्तावना को पढ़ लेंगे और उसका ब्रीफ इंट्रोडक्शन भी पढ़ लेंगे तो मोटा मोटी संविधान के बारे में आप जान लेंगे ना। तो ये संक्षिप्त रूप हमको बताता है, ठीक ना। बहुत लंबा उस किताब को पढ़े बिना भी आप संविधान के की टर्म को आप अच्छे से आइडेंटिफाई कर सकते हैं। और इसका महत्व तो ये भी है कि एक फिलॉसफी की झलक देता है, हमारे संविधान में दर्शन की झलक देता है, ठीक ना। आप कुछ इसमें दिखा दीजिए कौन फिलॉसफी है, और कहीं ना कहीं सोर्स बताता है क्या विद भारत, हम भारत के लोग, इसको थोड़ा जिक्र कर दीजिए, प्रस्तावना में जिक्र है। और इसका महत्व ये है, उपयोगिता ये है कि राज्य का स्वरूप या नेचर बताता है, क्या देश का नेचर है, ठीक ना। हम ऐसा नहीं कि हम किसी धर्म को लेके बहुत ही झुके हुए देश है, नहीं, हम एक सेकुलर कंट्री हैं, एक सोशलिस्ट कंट्री हैं, रिपब्लिक कंट्री है, डेमोक्रेटिक कंट्री है। आप इसको दिखा दीजिए। ये इसका इम्पोर्टेंस प्रस्तावना का ये है कि हमारी पहचान को बताता है, हमारी क्या करता है, पहचान को आइडेंटिफाई, भाई आप इसी इस तरह के हैं, इस तरह का मेरा देश है, ये पहचान को बता रहा है, स्वरूप को बता रहा है, ध्यान रखिएगा। पांचवा क्या लिखिएगा, ये हमारे राज्य या संविधान का उद्देश्य या हमारे संविधान निर्माताओं का क्या ऑब्जेक्टिव रहा था वो बताता है, स्वतंत्रता, समानता, ये बात आप लिखिएगा। और जहाँ भी सुप्रीम कोर्ट को किसी भी वाद में अगर किसी शब्द की व्याख्या को लेकर प्रॉब्लम होता है, सुप्रीम कोर्ट भी इसी प्रस्तावना को देखती है अर्थ स्पष्ट करने में, ठीक। और प्रस्तावना भारत के डेमोक्रेटिक सिस्टम को रिप्रेजेंट कर रहा है, उसकी झलक इसमें दिखाई पड़ता है प्रस्तावना में। ये बहुत बड़ा बात है। जिस तरह से हमारा डेमोक्रेटिक सिस्टम इतना सक्सेसफुल है पिछले सत्तर वर्षों में, इतना इतना अच्छा सक्सेस और किसी का नहीं है, ठीक ना। और जब मेरा देश आज़ाद हुआ था, दुनिया के कई देशों ने कहा था ये भारत का जो डेमोक्रेटिक सिस्टम जो लागू हो रहा है इसका ध्वस्त होना तय है, लेकिन आज तक ऐसा नहीं हुआ है। इमरजेंसी तक लग गया, फिर से देश में चुनाव हुआ, जनता पार्टी सरकार बनी, और जनता पार्टी अगर सही ढंग से काम नहीं की फिर से दूसरी सरकार बनी। ये हमारे संवैधानिक व्यवस्था का जो पावर है, ये ध्यान रखिएगा। और एक इम्पोर्टेंस तो ये भी है कि ये कहीं ना कहीं डेट बताता है एडॉप्टेशन, या उसको हम कब संविधान प्रस्तावना को एडॉप्ट किया है। तो ये इसमें आठ दस पॉइंट अगर लिख देंगे ना, अगर इसका अगर नेचर पूछेगा, अगर इंपॉर्टेंस पूछेगा, यहाँ भी फिफ्टी परसेंट वर्ड लिखिए, यहाँ भी फिफ्टी परसेंट वर्ड लिखिए, आपको फुल में फुल मार्क्स मिले। फुल मतलब नहीं, मतलब कि अगर अड़तीस नंबर अगर क्वेश्चन पूछ रहा है तो आपको इक्कीस बाईस तेईस तो जा ही सकता है, ठीक है ना। चलिए, तो ये आपका मोटा मोटी जो है ना ये टॉपिक था पूरा का पूरा, जितना भी इसमें क्वेश्चन अभी तक पूछा है या जो पूछे जाने का चांस है, मैं कोशिश किया इसको बताने का। आप लोग से रिक्वेस्ट है इस वीडियो को अच्छे से देखिए, इसका जो भी आपको नोट्स दिया जाएगा उसको पढ़िए अच्छे से, और जितना भी क्वेश्चन दिया जाएगा इस टॉपिक से उसको लिखने का कोशिश कीजिएगा, ठीक ना। अब हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट जो टॉपिक होगा वो होगा फंडामेंटल राइट, उसको करेंगे, ठीक ना। तब तक आप लोग पढ़ते रहिए। Thank you.